जो नेता हैं इनको जो पेंशन मिलती है क्या उससे खर्च नहीं होता? उससे देश में कमी नहीं आती? जो मतलब पैसा नेताओं को जो पेंशन दी जाती है, सेना में जाता है और उसके बाद देश की सेवा करता है और उसका ये भी नहीं पता कि भाई उसका जीवन कब तक है, ठीक है, वो देश के लिए बलिदान भी हो सकता है। अब एक ट्रेन ड्राइवर को देख लो, ट्रेन ड्राइवर अगर किसी को मार देना तो उस पर शायद कोई केस वेस नहीं होता, लेकिन वो फिर भी अगर उसके सामने कोई आता है वो हॉर्न बजाता है, बचाने की कोशिश करता है। जय हिंद सभी को, कैसे हैं आप सभी? तो आज की इस वीडियो में एक गंभीर न्यूज़ के बारे में बात करने वाले हैं। अभी कुछ ही दिन पहले हमारे सेना के जो प्रमुख हैं manoj_pandey, वो मीडिया के सामने आए थे। तो उन्होंने कहा था, आपने वो वीडियो देखा भी होगा कि अभी 2027 तक जो है कम से कम 1 लाख जो है अग्निवीर हैं, मतलब सेना के सिपाही जो हैं वो कम किए जाएंगे 2027 तक। भाई आप खुद सोच करना, एक बात मुझे कमेंट करके बताना कि जो एक अग्निवीर है क्या वो बिना दौड़ पास के फौज में जाता है? क्या वो बिना एग्जाम पास किए फौज में जाता है? क्या उसका मेडिकल नहीं होता? भाई सारा कुछ होता है, उसका मेडिकल होता, फिजिकल होता है, एग्जाम भी होता है, तब जाके वो एक अग्निवीर बनता है। और फिर उनके साथ ऐसा किया जाएगा कि उनको सेना में रख लिया जाएगा और उसके बाद उनको रिटायरमेंट दे दिया जाएगा। मतलब वो हर एक चीज़ पूरी करते हैं जो सेना मांगती है, क्वालिफिकेशन, और फिर उसके बाद वो सेना में भर्ती होते हैं और फिर उनके साथ ऐसा किया जाता है तो भाई वो किसको अच्छा लगेगा। अब आपको क्या लग रहा, मतलब जो ये ऑफिसर बोल रहे हैं बिल्कुल ऐसा ही हो जाएगा, ठीक है, मतलब जो सेना प्रमुख बोल रहे हैं, तो भाई ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि सरकार के सामने किसी की भी नहीं चलती। जब अग्निपथ योजना आई थी तो सरकार का कहना ये था कि जो सेना के मतलब रिटायरमेंट हो चुके जो मतलब सैनिक होते हैं, जो जवान होते हैं, तो उनकी पेंशन पे जो खर्चा होता है उसको कम किया जाए और सेना पर जो खर्च है वो ज़्यादा किया जा रहा है, उसको कम करने के लिए अग्निपथ जैसी योजना लेकर आए और उनकी पेंशन को ख़त्म कर दिया गया। तो मतलब जो नेता हैं इनको जो पेंशन मिलती है क्या उससे खर्च नहीं होता? उससे देश में कमी नहीं आती? जो मतलब पैसा नेताओं को जो पेंशन दी जाती है, अगर कोई नेता एक दिन के लिए भी मुख्यमंत्री, सीएम और कुछ भी बनता है तो उनके लिए जो है मतलब पेंशन दी जाएगी लाइफ टाइम तक, आजीवन जो है उनको पेंशन दी जाती है, तो उससे खर्चा नहीं बढ़ता देश में। क्योंकि एक और जो एक सैनिक है, जो मतलब एक गरीब परिवार का बच्चा है, जो किसान का बेटा है, जो एक सेना में जाता है और उसके बाद देश की सेवा करता है, और उसका ये भी नहीं पता कि भाई उसका जीवन कब तक है, ठीक है, वो देश के लिए बलिदान भी हो सकता है और उसकी पेंशन से जो है देश में कमी आ जाएगी। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। और भाई देखो जो गलत है ना वो गलत ही होता है, ठीक है। अभी जो वाहनों के लिए जो नियम बनाया है हिट एंड रन का, अब इसमें देखो भाई क्या मतलब इससे जो दुर्घटनाएं वो कम हो जाएंगी। अगर आपको जैसे मतलब अब ऐसा जो जुर्माना ये लगाने से और ये जो नियम बनाने से अगर दुर्घटनाएं कम हो सकती हैं, तो आप जो हर साल जो वैकेंसियाँ होती हैं इनकी संख्या भी बढ़ा दो ना, तो कम से कम देश की जो बेरोजगार जनता है, जो बेरोजगार जो स्टूडेंट घूम रहे हैं, उनको रोजगार तो मिलेगा। जो सरकारी नौकरियां की जो भर्ती होती है उनमें वैकेंसी की संख्या बढ़ा दो, देश की बेरोजगारी तो खत्म होगी उससे। तो आप ऐसा भी तो कर सकते हो, लेकिन नहीं, जो दुर्घटना, आप एक बात बताओ, कोई इंसान ड्राइविंग कर रहा, कोई गाड़ी चला रहा, क्या वो आप जान किसी को मारता है?
अब एक ट्रेन ड्राइवर को देख लो, ट्रेन ड्राइवर अगर किसी को मार देना तो उस पर शायद कोई केस वेस नहीं होता, लेकिन वो फिर भी अगर उसके सामने कोई आता है वो हॉर्न बजाता है, बचाने की कोशिश करता है। और एक ट्रक ड्राइवर पे तो पहले से ही कानून है, तो क्या वो मारेगा किसी को? कोई किसी को नहीं मारता भाई, आप जान कर तो ठीक है। लेकिन अब सरकार है, इसके सामने कुछ कर भी नहीं सकते। हमारे पास सिर्फ एक ऑप्शन होता है, वो है विरोध करना। तो विरोध करना फिर भाई गलत तरीके से विरोध करते हैं वो भी गलत है, क्योंकि उससे हमारे देश की संपत्ति को नुकसान पहुंचता है। तो भाई सरकार मानती भी नहीं है और फिर ये जो नियम बना देते हैं उनको हमको फाइनली मानना ही पड़ता है। तो भाई कृपया सरकार ऐसा ना करे। और मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा इस वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को Like करना और आगे भी इसको शेयर करना ताकि बहुत सारे भाइयों तक इन्फॉर्मेशन पहुँच सके, जानकारी पहुँचे, ठीक है। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारतीय सेना।